भारतिय पौरानिक कथाओ के अनुसार गनेश जी के जन्म की बहुती रोमांचक कहानी हमें मिलती है कहा जाता है कि एक बार माता पार्वती मांसरोर में सनान कर रही थी उन्होंने अपने शरीर पर चंदन का लेप लगाया हुआ था सनान सतल पर कोई आ न सके इसलिए माता पार्वती ने चंदन के लेप की इंसानी मुरत बनाई अपनी दिव्य शक्तियों से उस मुरत में प्रान फुक कर माता पार्वती ने गनेश जी को जन्म दिया और उन्हें वहां नियुद करके आदने दी कि जब तक उनका सनान नहीं हो जाता उस तल पर किसी को भी आने न दे इसी दोरान भगवान शीव वहां आ गए उन्होंने देखा कि द्वार पर एक बालक खड़ा है जब वह अंदर जाने लगे तो उस बालक याने गनेश जी ने उन्हें रोक लिया और अंदर जाने से मना कर दिया यह देख भगवान शीव क्रोधित हो गए और उन्होंने अपनी स्वारी नंदी बेल को उस बालक से युद्ध करने के लिए कहा पर युद्ध में उस छोटे बालक ने नंदी को हरा दिया यह देख शीव जी सोयम उस बालक से युद्ध करने लगे गनेश जी भी दुर्टा से खड़े रहे आखिरकार शीव जी ने अपने त्रिशुल से गनेश जी का सर धड़ से अलग कर दिया शीव के इस विनाशकारी रोदर रुप को देखकर शीव और सभी देवतागन चिंतित हो जाते है मातापारवती के इस क्रोद को शांत करने का केवल एक ही मार्था पुत्र गनेश सभी देवतागन शीव से प्राथना करते हैं कि वे गनेश जी को पुनह जीवन दान दे दे और फिर शीव अपने गनों को आधने देते हैं कि इस संसार में सबसे पहले जिस किसी भी जीवित प्रानी का सिर उन्हें मिले उसे काट लाना जब नंदी और गन कोच पर निकले तो सबसे पहले उन्हें एक हाटी नजर आया वे उस हाटी का सिर काट कर भगवान शीव के ओर चल पड़े शीव जी ने उस हाटी के सिर को गनेश जी के शरीर से जोड़ कर गनेश जी को जीवन दान दिया साथ ही उन्हें वर्दान दिया कि वे ज्यान, बुद्धी और सम्रुद्धी के अधिपती होंगे याने देवता कहलाएंगे और किसी भी शुपकार्य को आरम करने के पुर्व गनेश जी की पुजा की जाएगी तबी वह कार्य पुर्ण होगा यह ती गनेश जी के जनकी डोमा अंचक कहानी दोस्तो यह कहानी सुनकर बहुत से लोगों के मन में एक सवाल जरूर उठता है कि भगवान शीव तो सरवग्य है, तिनों काल उन्हें समाय है, तो उन्हें गनेश उनके ही पुत्र है, यह बात केसे नहीं पता दोस्तो इंडियन मिथियोलोजी लॉफ कर्मा पर ज्यादा फोकस करती है, भारतिये पौरानिक कताय कर्म के सिद्धान पर ध्यान के इंद्रित करती है, उन्हें से एक सिद्धान हमें यह सिखाता है कि जैसा आप कर्म करोगे वेसा ही आप फल पाऊगे इस कर्म के बंधन से भगवान भी नहीं चूटते, भगवान विष्णु के सात्वे आउतार श्री राम ने वानराज पाली को चिप कर बान मारा था, और उसे यह वर्दान दिया था कि उनके अगले जन्में वह उनके मृत्यू का कारण बनेगा वानराज पाली ने अपने अगले जन्में शिकारी का जन्म लिया, और शिकार करते वक उनका दबान भगवान श्री कृष्ण के पेर के अंगुटे पर जा लगा, जब वह पेर के निचे आराम कर रहे थे इस तरह भगवान विश्णू को भी अपने अवतार जन्में किये गए कर्म का फल चुकाना पड़ा उसी तरह भगवान शिव के एक कार्य के फल सरूप यह गटना गटी ब्रह्मपुरान के अनुसार एक बार भगवान शिव ने गुस्ते में आकर अपने त्रिशूल से सूर्य देव पर आक्रमन किया यह देख सूर्य देव के पिता क्रोधित हो गए और उन्होंने भगवान शिव को शाप दिया कि जिस तरह शिव जी ने अपने त्रिशूल से सूर्य देव के शरीर को हानी पहुचाई उसी तरह वे त्रिशूल से अपने ही पुत्र के सिर को धड़ से अलग कर देंगे दोस्तों इस संसार में जो कुछ भी घटित हो रहा है और होने वाला है वह पहले से ही निचित है उसी तरह यह घटना भी पहले से ही निचित ही थी इस घटना को घटित करने के लिए निमित मात्र सुर्य देव के पिता बने अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करे और कमेंट करके ज़रूर बताईए और हाँ सब्सक्राइब करना मत भूलना अगर आप सब्सक्राइब नहीं करोगे तो हम आपको ऐसी दोचक कहानिया केसे बता पाएंगे सो गाइस सब्सक्राइब करो